इसी के लिए वैदिक जो कर्मकांडी थे वो पुण्य करते थे और पाप से दूर रहते थे। तो पुण्य तो पाप से अच्छा है, धर्म तो अधर्म से अच्छा है, लेकिन स्वामी विवेकानंद कहते हैं दोनों में क्या मुश्किल है कि आपको संसार में फंसा के रखता है। वो स्वर्ग भी संसार है, ये यहाँ का संसार है, वो वहां का संसार है। वो संसार कैसा है कि वहां जो स्वर्ग के भोग मिलेंगे उसके बाद फिर यहाँ वापस आना पड़ेगा, क्योंकि वो कर्म जो किए थे वो उसको वो क्षीण हो जाता है, वो खत्म हो जाती है। वो कर्म पूरे होने पर फिर से जन्म लेना पड़ता है। तो कर्मकांडी बोलते हैं फिर से कर्म करो और फिर से स्वर्ग जाओ, यहाँ मौज में रहो। तो हमारे एक स्वामी जी थे निश्रेयसानंद जी, जो साउथ अफ्रीका में रहते थे। हमने कभी नहीं देखा उनको, लेकिन मैंने सुना है। तो ये सब वो बहुत बढ़िया बढ़िया कहानी से समझाते थे। ये कर्मकांड कैसा होता है कि बोलते थे कि जब मैं साउथ अफ्रीका से इंडिया आता था, तब के दिनों में जोहानिसबर्ग से मुंबई में एयर इंडिया में आते थे। अब तो एयर इंडिया फिर अभी तो बिक गया <laughs> ओरिजिनली तो टाटा का ही था, टाटा के पास ही चला गया। तो उसमें जब आप आएंगे तो आपको बहुत पैसा इकट्ठा करके वो टिकट खरीदना पड़ेगा, तो वो पुण्य फल है। उसको उसको लेके आप बैठेंगे तो वहाँ एयर होस्टेस जैसे अप्सरा जैसे होते हैं, वो आपको बुलाएंगे कि आप बैठो, ये सीट आपका है। और ये वो बोल रहे हैं एकदम वेद की वचन है कि वहाँ जो स्वर्ग के वासिंदा है वो आपको बुलाएंगे मृत्यु के बाद, ए ही ए ही एषते कर्मचितान लोका, ये आपको अपने कर्म से आपको प्राप्त हुआ है, आप इधर आइए, आप इस सीट में बैठिए जनाब। तो आप जाके बैठेंगे उधर, और वहाँ ठंडा होगा, कोई गर्मी नहीं है, बहुत सुंदर वातावरण है, एकदम एयर कंडीशन वातावरण है। तीस हजार फुट में आप उड़ेंगे हवा में। और तब के दिनों में भी प्लेन में वो बड़ा स्क्रीन में सिनेमा दिखाया जाता था, आजकल तो हर सीट में सिनेमा दिखाया जाता है। तो आपको सिनेमा देखेंगे आप, वो हुआ स्वर्ग का भोग। और आपको खाने पीने को भी मिलेगा, तो जैसे स्वर्ग में अमृत मिलता है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, आपको लगेगा तो बहुत अच्छा है, हम यहीं रह जाएंगे, ये तो बढ़िया चल रहा है। लेकिन नहीं, कुछ देर बाद आप मुंबई में उतरेंगे और अनाउंसमेंट होगा कि आप शुक्रिया, आप एयर इंडिया से सफर किए हमारे साथ, अभी हम पहुंच गए हैं छत्रपति इंटरनेशनल एयरपोर्ट में, बाहर का वातावरण हंड्रेड परसेंट ह्यूमिडिटी है, आप जब निकलेंगे पसीना पसीना हो जाएंगे और फोर्टी डिग्री टेम्परेचर है। तो आप अगर बोलेंगे मैं यहाँ रहना चाहता हूँ, मैं तो नहीं जाना चाहता हूँ, बात वो तो नहीं होगा, आपको जाना ही पड़ेगा। आप फिर से आशा करेंगे कि क्या अनाउंसमेंट करते हैं कि फिर से आप सफर करेंगे एयर इंडिया में ही। तो ये आप फिर से कर्म कीजिए, फिर से पुण्य कमाइए और फिर से आप आएंगे यहाँ पर स्वर्ग में।
तो देवता पतन कहते हैं कि चल रहा है बहुत बढ़िया, लेकिन उसका जब कर्म खत्म हो गया तो वो गिरते हैं और को, कोई मनुष्य जन्म या उससे भी नीचा जन्म, कोई पशु जन्म उनका हो, हो सकता है। और जब गिरते हैं तुरंत गिरते हैं, सडनली, वार्निंग नहीं होते। हम लोगों को जैसे वार्निंग होता है, यमराज वार्निंग देते हैं, बाल गिर जाते हैं, दांत गिर जाते हैं, हेल्थ खराब हो जाती है, प, पता चल रहा है कि बुढ़ापा आ रहा है और उसके बाद मृत्यु आएगी। लेकिन स्वर्ग में वैसा नहीं है। स्वर्ग में क्या है कि ये सब तो दुख नहीं है, वो तो उस स्वर्ग की गंधर्व शरीर, जो भी शरीर हो, उसमें वो तो युवा ही रह जाते हैं जब तक ना खत्म हो जाए कर्म, और फिर तुरंत वापस आ जाते हैं। तो ये ये भी संसार है, ये उन्नत तरीके का संसार है, लेकिन वो संसार है।